एक्टर अभिषेकबच्चन ने हाल ही में दिए इंटरव्यू में अपने शुरुआती दिनों का ज़िक्र किया। उन्होंने बताया कि कैसे डायरेक्टर जेपी दत्ता ने उन्हें एक अवार्ड फ़ंक्शन में स्पॉट किया था और हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री में पहला मौका दिया। इससे पहले दो साल तक कई डायरेक्टर्स उन्हें रिजेक्ट कर चुके थे। इंटरव्यू में अभिषेक ने सिर्फ़ अपने ही नहीं, बल्कि पिता अमिताभ बच्चन के स्ट्रगल पर भी बात की। एक इंटरव्यू में अभिषेक ने कहा, मैं हमेशा से ही मूवी स्टार बनना चाहता था, इसीलिए मैंने कई डायरेक्टर्स से मुलाकात की, पर उनमें से कोई भी अमिताभ बच्चन के बेटे को लॉन्च करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहता था। फिर मैंने और मेरे एक दोस्त के साथ मिलकर अपनी स्क्रिप्ट लिखने का फैसला ले लिया, पर वो भी पूरी नहीं हो पाई। फिर एक दिन मैं पापा के साथ फ़िल्म फेयर अवार्ड्स में पहुँचा, जहाँ से मेरी लाइफ चेंज हो गई। अभिषेक ने आगे बताया 20 साल पहले जब फ़िल्म फेयर अवार्ड्स होते थे तो एक्टर्स को एक महीने पहले से ही तय करना होता था कि वो इवेंट पर क्या पहनेंगे। उस दौर में कोई रेंट या फिर फ्री आउटफिट्स नहीं देता था, हमें खुद खरीदने पड़ते थे। उस दिन कोई शाम की शिफ्ट में शूटिंग नहीं करता था। पूरी इंडस्ट्री इस अवार्ड नाइट में शामिल होती थी, फिर चाहे कोई नॉमिनेट हो या ना हो। हालाँकि जब पापा ने कहा कि इस बार फ़िल्म फेयर अवार्ड्स में मैं उनके साथ जाऊँगा तो मैं सोच रहा था कि मैं क्या पहनूँगा। अब ये कहने में अजीब लगता है, पर उस वक्त मेरे पास ज़्यादा कपड़े नहीं हुआ करते थे और न ही हम नए आउटफिट्स अफोर्ड कर सकते थे। हम उस वक्त बुरे दौर से गुजर रहे थे और कोशिश करते थे कि लोगों को वो दिखाई ना दे। आगे का किस्सा बताते हुए अभिषेक बोलते हैं, मेरे पास पहनने के लिए कुछ भी फॉर्मल नहीं था और मुझे लगा जीन्स टी शर्ट पहनकर जाना अच्छा नहीं लगेगा। फिर मैंने उस अवार्ड फ़ंक्शन में वो शेरवानी पहनी जो मैंने कुछ साल पहले बहन की शादी में पहनी थी। उस साल जेपी दत्ता को फ़िल्म बॉर्डर के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था और जब वो स्टेज से नीचे उतर रहे थे तब उन्होंने मुझे देख लिया। दो दिन बाद उन्होंने मुझे मिलने के लिए बुलाया और फिर मुझे फ़िल्म ऑफ़र की। अभिषेक ने साल 2000 में जेपी दत्ता की फ़िल्म रिफ्यूजी से बॉलीवुड डेब्यू किया था। फ़िल्म से उनके अपोजिट करीना कपूर ने डेब्यू किया था। जूनियर बच्चन की हालिया release film sports drama Ghoomer थी। इसे आर बाल्की ने डायरेक्ट किया था।